अब बीचार, वर्ड के भेव, क्या है वर्ड के भेव? पहले आप वर्ड को समझ चुके हैं वर्ड क्या होते हैं, वर्ड को हम क्या करते हैं, अच्छा भी करते हैं अब उन वर्णों के भेव को जाने तो वर्ण के भेव, वर्ण के कितने बेर होते हैं, दो होते हैं वर्ण के दो बेर होते हैं, कौन पहला है स्वर और दूसरा है गेंजन पहला क्या है, स्वर है और दूसरा गेंजन है आप आते हैं स्वर्ड, स्वर्ड की ने कहते हैं, जो वाण यानि कि जो अक्षर बिना किसी दूसरे वाण की सहायता से खुद बोले जाते हैं, जो अक्षर बिना किसी दूसरे अक्षर की सहायता से बोले जाते हैं, उन्हें हम क्या करते हैं, स्वर्ड करते हैं, इनकी संख्याएं 11 होती हैं, इनकी वर्ड को देखा जा, तो छोटा आ, बड़ा आ, छोटी इ, बड़ी इ, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, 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 ओ, आओ, ये जो आओ से आओ तके वर्ड आपको दिख रहे हैं, ये क्या मैं स्वर कहलाते हैं, ये स्वर के अंदर आते हैं, आब आते हैं मिनके भे को जाने, अब इनको भी दो जगए पर रखे जाते हैं, स्वर के भे, स्वर के भे, स्वर के भी बचों दो भे होते हैं, पहला है हरस्वस्वर, और दूसरा है दिर्वस्वर, पहला क्या है हरस्वर है और दूसरा है जर्ड़स्वर अब हरस्वर में चलते हैं जीन स्वरों को बोलने में अन्य स्वरों की अपेच्छा कम समय लगता है उन्हें हरस्वर कहते हैं क्या कहते हैं हरस्वर जिन वर्ड़ों को जिन स्वरों को या कि जो उप्वान है स्वरों है जिन जिन स्वरों को बोलने में अन्य स्वरों की अपेच्छा कम समय लगता है उसको हम हरस्वर कहते हैं इनकी संख्याएं चार होते हैं इनकी संख्यानिती होती है, चार होती है, छोटा आ, छोटी ए, छोटा उ, पुरी, औ, ई, उ, पुरी, यह क्या है, आपके हरस्वर है, अब आते हैं हम दिव्व्वरों में, जिन स्वरों को बोलने में हरस्वर की अपेच्छा अधिक समय लगता है, उनको हम क्या करते हैं, दिव्व्वर करते हैं, उन्हें हम दिव्वर करते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है, सेवन होती है, यानि कि साथ, बड़ा आ, बड़ी इ, बड़ा उ, ए, ए, ओ, आउ, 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 आउ झाल झाल झाल